मनिपुर का मा नहीं बोला है प्रधान मंतरी मोदी ने दो महीने से उपर हो गए 130 लोगों की मौत हुई है हजारों लोग विस्थाफित हैं सेकडों करोणों की प्रॉपटी जलकर स्वाहा हो चुकी है प्रधान मंतरी ने ट्वीट करकर हमारी फुटबॉल टीम को सुपकामनाई दी उनको याद देलाना चाहते हूं उस फुटबॉल टीम में तीन खिलाड़ी मनिपुर के हैं और वो आप से न्याय की शांती की अपील की उम्मीद कर रहे हैं मनिपुर पर प्रधान मंतरी को बोलना चाहिए और अगर कोई जाना चाहता है सौहार्द में उनके साथ खड़े रहने के लिए उसकी इच्छी बात है मैं महराज प्रभार और शर्षवाद ने दौनों आज किती परश्यन किया दौनों दावे कर रहे हैं पार्टी के होने वाजपा को छोड़ा वो भाजपा की शातिर अंदाज को समझ चुकी थी उनको समझ में आ गया था कि भाजपा सबसे पहले अपने घटक दलों को खाती है और इसलिए उनके सबसे पुराने घटक दल चाहे वो जदियू हो चाहे वो शिवसेना हो चाहे वो शिरो मणी अकाली दल जैसी पाटीज हो उनको उनको तिलान जली दे दी आज भाजपाज क्या कर रही है पड़ी डबल एंजन की सरकार चल रही थी अब वो ट्रिपल एंजन की बन गई है डबल एंजन की सरकारों का नतीजा तो हमने मध्यप्रदेश से देखकर मणीपूर तो देख लिए मध्यप्रदेश में आदिवासियों के उपर भाजपा के नेता पेशाब कर रहे है यह असलियत है भाजपा की डबल एंजन की अब ट्रिपल एंजन लगके कहा जाएगा पता नहीं लेकिन यह इंजन यात्रियों को गंतवे पर पहुंचाने के लिए नहीं है यह अपने सुख सत्ता की लोलुपता और एजिंसियों के डर से बने हुए इंजन है और यह तबाही का कारण है यह जो कारवाई है यह तीन महीने बाद की गई है एक आदिवासी के उपर भाजपा के नेता ने वो भाजपा का नेता है भाजपा के MLA का प्रतिनिदी है भाजपा का कार्ड होल्डर है एक ऐसे व्यक्ति ने एक आदिवासी के उपर पिशाब करी और क्यों करी क्योंकि उसको अपने से कमतर समझता है तीन हजार से जादा केसिज हर साल आदिवासियों के खिलाफ मद्धि प्रदेश में हो रहे हैं शिवराद सिंग चौहान की नाक के नीचे 35 हजार से उपर केसिज हो चुके हैं आदिवासियों के खिलाफ मुझे लगता है यह NCP का अपना मामला है शर्थपवार जी राजनिती के पुरोधा है वो जो कह रहे हैं उसमें बिलकुल उनको मुझे लगता है कोई कारण होगा कहने का और मुझे ऐसा भी लगता है कि जो वहाँ पे घटना करम हुआ उन लोगों को यह याद रखना कि कैसे शिंदे जी को लाया गया था और अब उनकी क्या हलात है वहाँ पर उनका क्या वजूद है सरकार में और कैसे वो तीन इंजन मिलकर महराश्च की और तबाही का कारण बन रहे है यह देखकर दुख होता है लेकिन थोड़े ही दिनों की बात है 24 में हम चुनाओ जीते होगा और मुझे लगता है हम और पुखता और मजबूत बनके भाऊ उबरेंगे नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देख 24.